हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Gyanpur यूट्यूब चैनल पर। तो आज है 30 मई और हम डेली की तरह आज भी आप लोगों के लिए करंट की क्लास लेकर यहाँ पर हाजिर हैं और डिस्कस करेंगे most important current affair questions के साथ उन सभी क्वेश्चन से रिलेटेड स्टैटिक फैक्ट्स को, ठीक है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण साबित होगी, ठीक है। तो चलिए आज के क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर दिया हुआ है। इससे पहले थोड़ा सा मैं पेन की इंक को कर लेता हूँ चेंज, तो ये मैंने चेंज किया। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, हाल ही में कौन न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी एनडीबी के अगले अध्यक्ष होंगे? कौन होंगे? तो मार्कोस ट्राइजो होंगे अगले अध्यक्ष एनडीबी बैंक के, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड हम कुछ इंफॉर्मेशन, जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको डिस्कस करेंगे। तो बात आई है एनडीबी की, तो एनडीबी की सबसे पहली बात तो फुल फॉर्म आप लोगों को पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म होता है न्यू डेवलपमेंट बैंक। स्थापना की बात करेंगे कब हुई गई थी एनडीबी की स्थापना, तो 15 जुलाई 2014 में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय की अगर बात करते हैं तो शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। अध्यक्ष कौन है? तो के वी कामत इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। उपाध्यक्ष और सीआरओ की बात करेंगे तो सर्विस जेबी इसके उपाध्यक्ष हैं। संस्थापक कौन है? तो ब्रिक्स ग्रुप है इसका संस्थापक, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को एनडीबी के बारे में मालूम होनी चाहिए और मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दी है, ठीक है। चीज़ें क्लियर हुई हो तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी जो है इसके एमडी एंड सीईओ की बात करते हैं तो वो बन गए हैं एस एन राजेश्वरी, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एस एन राजेश्वरी। देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो बात करेंगे ओ आई सी के बारे में, तो इसका फुल फॉर्म अभी मैंने जैसे कि आप लोगों ने क्वेश्चन में ही देख लिया, ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी होता है। स्थापना इसकी 12 सितंबर 1947 में की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। I hope की चीज़ें क्लियर हुई होंगी। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर दिया हुआ है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस यानी इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब मनाया गया है? तो 29 मई को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखेंगे इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे हो सकती है। तो फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है उन्नीस सौ तिरपन में 29 मई को नेपाल के तेनजिंग नॉर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी, ध्यान दीजिएगा जो ये तेनजिंग नॉर्गे थे ये किस देश के थे? तो ये नेपाल देश के थे, ठीक है। और एडमंड हिलेरी किस देश की थी? तो ये न्यूजीलैंड के थे, ठीक है। तो इन्हीं दो लोगों ने जो है सफलतापूर्वक सबसे पहले एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति बने थे ना। इस वजह से जो है इस दिवस को महत्वपूर्ण बनाने के लिए जो है 29 मई को एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है, ठीक है। I hope कि पता चल गया होगा आप लोगों को क्यों मनाया जाता है 29 मई को एवरेस्ट दिवस।
नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, दिया हुआ है इस दिवस को मनाने की घोषणा जो है नेपाल देश ने की थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये भी जानकारी मिलती है, क्योंकि क्वेश्चंस का पैटर्न एग्जाम्स में अब बदल रहा है पूछने का, तो ये पूछ सकता है। तो नेपाल देश के द्वारा जो है मनाने की घोषणा की गई थी, ठीक है। माउंट एवरेस्ट की विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई की बात कर लेते हैं तो 8,848 मीटर और कहीं कहीं पर 50 मीटर भी मिलता है। तो अभी डाटा अपडेट कर लीजिए, 8,850 मीटर की तकरीबन है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो सागर माथा के नाम से जानते हैं माउंट एवरेस्ट को नेपाल में। और तिब्बत में किस नाम से जानते हैं? तो चोमोलुंगमा के नाम से जाना जाता है एवरेस्ट को और तिब्बत में। इतनी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे के क्वेश्चंस की ओर। उससे पहले यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम मई महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज आप लोगों के लिए एग्जाम्स में बनते हैं और रिवीजन आप लोगों को यहाँ पे कराया जाएगा। फिलहाल हमने पिछली क्लासेस में कई बार इन सभी मई मंथ के जितने भी डेज हैं रिवाइज आप लोगों को कराया है, लेकिन यहाँ पे एक बार आप लोग फिर से कर लीजिए। तो एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया गया है, तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है। थीम रही है जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर। मई महीने के पहले मंगलवार की अगर बात करते हैं तो विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया है, ठीक है। आठ मई की बात करेंगे तो विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया है। आठ मई के जो है मई के महीने के जो दूसरा शनिवार पड़ता है, इस शनिवार को मनाया गया है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, ठीक है। बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट समझ लीजिए, बारह मई। तो बारह मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। थीम की बात करेंगे तो nursing the world to health रही है इस वर्ष की थीम है, ठीक है ना। आ, बात करेंगे सोलह मई की, तो सोलह मई को मनाया गया है विश्व जो है ये सिक्किम राज्य की स्थापना दिवस। और बात करेंगे अट्ठारह मई की, तो अठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस। थीम क्या रही है? तो समानता, विविधता और समावेश, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं बीस मई को, तो दिया हुआ है विश्व मक्खी दिवस। तो बीस मई को विश्व मक्खी दिवस मनाया जाता है और इसी दिन जो है विश्व माप विज्ञान दिवस भी मनाया गया है, ठीक है। थीम की बात कर लेते हैं, थीम क्या रही है? तो थीम रही है मेजरमेंट्स फॉर ग्लोबल ट्रेड, ठीक है, विश्व माप विज्ञान दिवस की। तो थीम से भी क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम्स में, इसलिए जो इंपॉर्टेंट डेज हैं यहाँ पे उनकी थीम भी डिस्कस की गई है। तेईस मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। बात करेंगे चौबीस मई की, तो चौबीस मई को मनाया जाता है राष्ट्रमंडल दिवस। थीम क्या रही है? तो delivering a common future, connecting, innovating, transforming, ठीक है। बात करेंगे पच्चीस मई की, तो विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है पच्चीस मई को। उनतीस मई की बात करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाते हैं, ठीक है। तीस मई की बात कर लेते हैं तो गोवा राज्य की स्थापना दिवस मनाया जाता है। अगर जो है आज तीस मई है तो गोवा राज्य दिवस का जो है स्थापना दिवस भी है, आज ही है। और इकतीस मई यानी कल मनाया जाएगा विश्व तंबाकू निषेध दिवस, ठीक है। तो इतनी चीज़ें I hope कि यहाँ पे आप लोगों को क्लियर हुई होंगी। जितने भी डेज थे यहाँ पे आप लोगों को कवर करा दिया गया है। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो यहाँ पर आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत तक घटने का अनुमान लगाया है? तो 5 परसेंट तक जो है जीडीपी घट जाएगी, ऐसा अनुमान लगाया है S and P global ratings के द्वारा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं कुछ इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन की ओर। तो यह जो कटौती है यह विकास दर में क्यों की गई है? तो कोविड नाइन्टीन जो महामारी फैली हुई है इस महामारी के कारण जो है यह कटौती का अनुमान लगाया गया है। क्योंकि महामारी को रोकने के लिए लगा लगाए गए जो लॉकडाउन है यह पूरे देश में आर्थिक गतिविधियों में आई मंदी के कारण है ना, ऐसी जो है सूचना मिल रही है, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं जीडीपी की ओर। क्या होता है जीडीपी? तो जीडीपी सबसे पहली बात तो आप लोगों का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है जीडीपी का फुल फॉर्म। बात कर लेते हैं सकल, जिसे हिंदी में सकल घरेलू उत्पाद कहेंगे। तो जीडीपी होती क्या है इसे भी आप लोग देख लीजिए। तो जीडीपी जो होता है वह किसी निश्चित चालू वर्ष में, जो यानी कि वर्तमान समय में जो चल रहा है वर्ष में, किसी राष्ट्र द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के कुल मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं, ठीक है ना। तो एक वर्ष में जितने भी प्रोडक्शन या जितने भी इकोनॉमिक गतिविधियां होती हैं वही आप लोगों की जीडीपी होती हैं किसी भी देश के लिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं S and P global ratings के बारे में। तो इसका फुल फॉर्म आप लोग देख लीजिए, इसका फुल फॉर्म हो जाता है standard and Poor's global ratings, ठीक है ना। फुल फॉर्म आप लोगों को पता हो गया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे के क्वेश्चन की ओर। दिया हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, हाल ही में किसने राइट्स इश्यू से संबंधित प्रश्नों का जवाब देने के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट को लॉन्च कर दिया है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी I R R I L के द्वारा यह लॉन्च किया गया है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियों की ओर यहाँ पे दी हुई है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी आर आई एल के बारे में। तो स्थापना इसकी 8 मई उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुंबई महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय है। संस्थापक कौन है? तो धीरू भाई अंबानी इसके संस्थापक है। चेयरमैन एंड एमडी की बात करेंगे तो मुकेश अंबानी हो जाएंगे। चीजें क्लियर होंगी इस क्वेश्चन से रिलेटेड दोस्तों। अगर अभी तक आप लोगों ने Gyanpur यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है ना। और दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी स्टडी ग्रुप्स हैं आप लोगों के जिसमें आप लोग जुड़े हुए हैं वहाँ पर शेयर करना ना भूलें, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में किस देश के तेज गेंदबाज शेहान मधुशंका को क्रिकेट सभी इस फॉर्मेट से निलंबित जो है कर दिया गया है? तो जो शेहान मधुशंका हैं ये एक क्रिकेटर हैं और अब इनको जो है क्रिकेट के जितने भी फॉर्मेट्स होते हैं उनसे निलंबित कर दिया गया है। कौन से देश के हैं? तो ये श्रीलंका देश के हैं, ठीक है ना। चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। बात आई है श्रीलंका की तो डिस्कस करेंगे श्रीलंका से रिलेटेड फैक्ट्स के बारे में। तो श्रीलंका जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी यहाँ की कोलंबो है और श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे है, ठीक है। करेंसी की बात करेंगे रुपया चलती है। करेंसी राष्ट्रपति गोताबाया राजपक्षे हैं।
प्रधानमंत्री कौन है? तो प्रधानमंत्री की अगर हम बात करते हैं तो महिंद्रा राजपक्षे हो जाएँगे। इंडिया और श्रीलंका को पाक स्ट्रेट अलग करता है। ये पाक स्ट्रेट जो है ये बाउंड्री लाइन जैसे है ना, तो जैसे कि एक काल्पनिक रेखा टाइप से है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं। अच्छा, भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी इंटरनेशनल लाइन है? तो वो पड़ जाती है आपकी रेड क्लिफ, और चाइना और इंडिया के बीच मैकमोहन रेखा है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों के बारे में भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे के क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों का बनता है, हाल ही में किस भारतीय सेना के स्क्वायर स्क्वाड्रन फ्लाइंग बुलेट्स में तेजस एम के वन फॉक लड़ाकू विमान शामिल किया गया है? तो यह वायुसेना में शामिल किया गया है, यानी ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो Tejas M K one F O C एक एकल इंजन है, हल्के वजन और सभी मौसम में बहु भूमिका निभाने वाला लड़ाकू विमान है और यह हवा में हवा हवा से जो है हवा में ईंधन भरने में सक्षम भी है और इस तरह से विमान को शामिल करने वाला यह भारतीय वायुसेना का पहला स्क्वाड्रन है, ठीक है। चलिए क्लियर होंगी। चलिए अब बढ़ते हैं, ध्यान देते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की ओर। तो भारतीय वायुसेना की बात आई है तो देखेंगे यहाँ पर इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो इंडियन एयरफोर्स हो जाता है भारतीय वायुसेना। स्थापना है 8 अक्टूबर 1932 में। मुख्यालय कहाँ पे? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है वायुसेना दिवस। वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? तो एयर चीफ मार्शल जो है आर के एस भदौरिया, यही वायुसेना के जो है अध्यक्ष हो जाएँगे, ठीक है। चीज़ें क्लियर हुई होंगी। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इससे पहले अन्य सेना के कुछ और भी प्रमुख होते हैं, जैसा कि मैं हर एक वीडियो में आप लोगों को अगर टर्म आता है सेना से रिलेटेड तो वहाँ पर डिस्कस करता हूँ, तो आज भी आप लोगों के सामने डिस्कस करूँगा। तो अन्य सेना प्रमुखों के कुछ नाम हैं, उनके भी जो पोजीशंस होते हैं उन्हें देखेंगे। तो थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो इस समय में जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे जो हैं इस समय में थल सेना के अध्यक्ष हैं। उप सेना प्रमुख कौन है? तो एस के सैनी है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की बात करेंगे तो विपिन रावत हैं। और नौसेना या नेवी के अध्यक्ष की बात करेंगे तो एडमिरल करमवीर सिंह हो जाएँगे, ठीक है। भारतीय तटरक्षक बल के अध्यक्ष कौन है? तो कृष्णा स्वामी नटराजन है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के अध्यक्ष अनूप कुमार सिंह और भारतीय रेल सुरक्षा बल सेवा के महानिदेशक की बात करेंगे तो अरुण कुमार जी हैं, ठीक है। और भी देख लीजिए, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के अध्यक्ष की बात करेंगे तो राजेश रंजन हो जाएँगे, ठीक है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के अध्यक्ष कौन है? तो आनंद प्रकाश माहेश्वरी हैं, ठीक है। सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक की बात करेंगे तो कुमार राजेश चंद्र जी हैं, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर हुई होंगी। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी ने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पर कितने लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? तो सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो सेबी की बात आई है तो देख लीजिए आप सेबी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो भारत में जितने भी शेयर मार्केट्स हैं आ, उन सभी को आ, जो जैसे कि आपका एनएससी हो गया, बीएसई हो गया, तो इसे जो है सेबी के द्वारा ही रेगुलेट किया जाता है। अच्छा, ये एनएससी होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो एनएससी का फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। बात आई है बीएसई की, तो इसे भी देख लीजिए। बीएसई का फुल फॉर्म होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और यह इंडिया का सबसे पुराना जो है शेयर मार्केट बाजार है, ठीक है। आ, बात कर लेते हैं कुछ सेबी के फुल फॉर्म की। तो सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India, जिसे हिंदी में भारतीय प्रतिभू प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड कहेंगे, ठीक है। स्थापना कब की गई थी? तो 12 अप्रैल उन्नीस सौ अठासी में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय मुंबई में है। सीईओ कौन है? तो अजय त्यागी हैं सीईओ इसके। अच्छा, सीईओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है सीईओ का फुल फॉर्म। चीजें क्लियर हुई होंगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले बात आई है एनएचएआई की, तो देख लीजिए यहाँ पर भी इसके बारे में थोड़ा सा। National highway authority of India हो जाता है एनएचएआई का फुल फॉर्म, जिसे हिंदी में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण कहते हैं। स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे की गई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं सुखबीर सिंह संधू, ठीक है। चीजें क्लियर हुई होंगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने कर्नाटक मैंगो बोर्ड के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो फ्लिपकार्ट के द्वारा यह जो है हस्ताक्षर किया गया है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो इस साझेदारी के माध्यम से प्रदेश के आम उत्पादक किसानों को अपने फल उत्पादन की ऑनलाइन बिक्री करने में मदद मिलेगी, ठीक है ना, ये क्लियर होंगी। चलिए देख लेते हैं अब फ्लिपकार्ट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो फ्लिपकार्ट जो है यह भारत की ई कॉमर्स कंपनी है। पेरेंट कंपनी कौन है इसकी? तो वॉलमार्ट इसकी पेरेंट कंपनी है। स्थापना 2007 में की गई थी। मुख्यालय की बात करेंगे तो बेंगलुरु यानी कर्नाटका में इसका मुख्यालय है। सीईओ कौन है? तो कल्याण कृष्ण मूर्ति इसके सीईओ हो जाएंगे। फ्लिपकार्ट के मालिक कौन है? तो सचिन बंसल और बिन्नी बंसल इसके मालिक हो जाएंगे। चीजें क्लियर होंगी इस क्वेश्चन से रिलेटेड। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में किसने A I virtual artificial intelligence assistant chatbot Pi launch किया है? तो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी एनपीसीआई के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं कुछ इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो इस चैटबॉट को जो है वास्तविक समय के आधार पर एनपीसीआई के उत्पादों जैसे फास्टैग, रुपे, यूपीआई, एईपीएस के बारे में लोगों को जागरूकता बढ़ाने के लिए शुरू किया गया है, ठीक है। बात आई है एआई की, तो देख लेते हैं इस क्वेश्चन में आई ए आई का फुल फॉर्म क्या होगा और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो सबसे पहली बात आप लोगों को पिछले भी क्लास में हमने बताया था कि इसका फुल फॉर्म आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता है और यह कंप्यूटर साइंस की वह शाखा है जिसके द्वारा मशीनों में इंसानों की तरह सोचने समझने की क्षमता को विकसित किया जाता है, ठीक है। चीज़ें क्लियर होंगी। अब बात आई है एनपीसीआई की, तो देख लेते हैं एनपीसीआई के बारे में भी। तो national payments corporation of India हो जाता है एनपीसीआई का फुल फॉर्म, जिसे हिंदी में भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम कहेंगे। चीज़ें क्लियर होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इससे पहले एनपीसीआई की स्थापना 2008 में की गई थी। मुख्यालय मुंबई में है। अध्यक्ष बिस्वा मोहन महापात्रा, बिस्वा मोहन महापात्रा है, काफ़ी नाम इनका अजीब है, तो बिस्वा मोहन महापात्रा हो जाएगा। एम डी एन सी ओ की बात करेंगे तो दिलीप असबे हो जाएंगे एम डी एन सी ओ। इसकी चीज़ें क्लियर होंगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों का दिया हुआ है, हाल ही में फिच रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत तक गिरने का अनुमान लगाया है? तो 5% तक गिरने का फिच रेटिंग्स के द्वारा यह अनुमान लगाया गया है, ठीक है। अभी हमने एस एंड पी के बारे में भी देखा, उसने भी अपनी रिपोर्ट जारी की है, फिच रेटिंग्स ने भी अपनी रिपोर्ट जारी की है, तो दोनों ही चीज़ें आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। फिच रेटिंग्स जो है इस या एक अमेरिकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, ठीक है। स्थापना 1914 में की गई थी, मुख्यालय न्यूयॉर्क यानी यूएसए में है और सीईओ पॉल टेलर हो जाएंगे। चीज़ें क्लियर होंगी इतनी। अब बढ़ते हैं हम आगे के क्वेश्चंस की ओर। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में किस आईआईटी ने कारों में स्टील एल्यूमिनियम को बदलने के लिए हल्के वजन की मिश्र धातु तैयार की है? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा यह तैयार किया गया, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देख लेते हैं आईआईटी मद्रास से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो Indian Institute of Technology Madras हो जाएगा आईआईटी का फुल फॉर्म, जिसे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास कहेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर दिया हुआ है, हाल ही में पुस्तक द आई को आई का बैग का ऑनलाइन विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो इसके विमोचक हो जाएंगे जेके राउलिंग, ठीक है ना। तो जेके राउलिंग हो जाएंगे इस पुस्तक के जो है विमोचन करता। और इस पुस्तक का आप लोग नाम अच्छे से याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकती है आप लोगों के एग्जाम्स के लिए। तो क्या है, तो दी आई का बॉग हो जाएगा इसका, इस पुस्तक का नाम। देखेंगे अब इस पुस्तक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को। तो जो यह जेके राउलिंग प्रसिद्ध हैरी पॉटर पुस्तक के भी लेखक रहे हैं, तो ठीक है ना। तो काफ़ी फेमस हुई थी इनकी यह पुस्तक हैरी पॉटर, ठीक है, और इस पर जो है मूवी भी बनी हुई है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे के क्वेश्चन की ओर। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में चीन ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन यानी हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है, उसका नाम क्या है? तो ए आर फाइव हंड्रेड सी रखा गया है इसका नाम, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यह मानव रहित मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर होगा और चीन के द्वारा इसका परीक्षण कर दिया गया है। बात आई है चीन की, तो देख लीजिए चीन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो चीन जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी यहाँ की बीजिंग है, करेंसी रेनमिनबी यानी युआन चलती है, राष्ट्रपति शी जिनपिंग है। और चीन और भारत के बीच इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन का नाम क्या है? तो मैकमोहन बॉर्डर लाइन है, ठीक है। चीन की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यांगसी यहाँ की सबसे लंबी नदी है और जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है, 6300 किलोमीटर तक इसकी लंबाई है, ठीक है। चीन जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में पहले स्थान पर आता है। इतनी चीज़ें तो आप लोगों को पता ही हो गई होगी अगर आप लोग डेली वीडियो को देख रहे हैं तो, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। इसके बाद हम इन सभी क्वेश्चंस का एक बार फिर से रिवीजन भी यहाँ पे करेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पे दिया हुआ है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित मुजतबा हुसैन का निधन हुआ है, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो उर्दू लेखक हैं मुजतबा हुसैन और ये अब जो है इनका जो है निधन हो चुका है। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने रिवीजन सेशन की ओर और एक बार फिर से सभी क्वेश्चन का आप लोगों को यहाँ पे रिवीजन करा दिया जाता है। देख लीजिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमने देखा, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट यानी एनडीबी के अगले अध्यक्ष होंगे तो मार्कोस ट्राजो होंगे अगले अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने देखा, हाल ही में ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो एस एन राजेश्वरी बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस यानी इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब मनाया गया है? तो उनतीस मई को मनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत तक घटने का अनुमान लगाया है? तो 5 परसेंट तक घटने का अनुमान लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने राइट्स इश्यू से संबंधित प्रश्नों का जवाब देने के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट को लॉन्च कर दिया गया? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के तेज गेंदबाज सेहान मधुशंका को क्रिकेट से सभी फॉर्मेट से निलंबित कर दिया गया? तो श्रीलंका के हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय सेना के स्क्वाड्रन फ्लाइट बुलेट्स में Tejas M K one F O C लड़ाकू विमान शामिल कर दिया गया? तो वायुसेना में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, आप लोगों का यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में भारतीय प्रतिभू प्रतिभूति बोर्ड यानी विनिमय बोर्ड ने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पर कितने लाख रुपए का जुर्माना लगाया? तो सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने कर्नाटक मैंगो बोर्ड के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो फ्लिपकार्ट पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आप आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में किसने A I virtual artificial intelligence assistant chatbot Pi launch किया है? तो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम के द्वारा इस चैटबॉट को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फिच रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया? तो फाइव परसेंट तक यह गिरने का अनुमान लगाया गया है। चलिए बैठते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दिया हुआ है, हाल ही में किस आईआईटी ने कारों में स्टील एल्यूमिनियम को बदलने के लिए हल्की वजन की मिश्र धातु तैयार की है? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में पुस्तक दी आई के आई के बैग को ऑनलाइन विमोचन किया गया है, इसके लेखक कौन है? तो जेके रॉलिंग इसके लेखक हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, हाल ही में चीन ने अपनी पहली पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है, इसका नाम पूछा जा रहा है तो A R five hundred C हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट का रिवीजन हम क्वेश्चन है दिया हुआ है, हाल ही में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित मुजतबा हुसैन का निधन हुआ है, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो उर्दू लेखक थे। ठीक है, अब इनका निधन हो गया। तो दोस्तों I hope की वीडियो आप लोगों को पसंद आया है, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा तथा वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर से ज़रूर इसे शेयर कीजिएगा। जितने भी आप लोगों के स्टडी ग्रुप्स हैं वहाँ पे शेयर आप लोग कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।